आपकी सुबह इतनी सुहानी हो जाए, आपकी सुबह इतनी सुहानी हो जाए, दुखों की सारी बातें आपकी पुरानी हो जाए, दे जाए इतनी खुशियां यह नया दिन कि खुशी भी आपकी दीवानी हो जाए। नमस्कार, जय हिंद। Army Study के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस सेशन में हम आपको आर्मी एग्जाम में पूछे जाने वाले दोस्तों Age Relation के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके indain army exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपका सपना है भारतीय सेना में जाने का तो वाकई में सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों, Age Relation का ये पार्ट सेकंड है। आप सोच रहे होंगे कि सर पार्ट फर्स्ट कहाँ गया, आपने नहीं देखा मेरे दोस्त, पार्ट फर्स्ट का हमने नीचे लिंक दे रखा है, ठीक है, वहां से आप देख सकते हो। सेशन वाकई में बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। पेन और कॉपी आपको साथ में लेकर बैठना है, क्योंकि हम आपको एच डब्ल्यू होमवर्क के लिए भी क्वेश्चंस प्रोवाइड कराएंगे। और जो हमने आपको पिछले वाली जो हमारी क्लास हुई थी तीन चार दिन पहले, उसमें आपको जो एच डब्ल्यू के लिए जो हमने क्वेश्चंस प्रोवाइड कराया था, उस क्वेश्चंस के जो विनर थे टॉप टेन, उसका नाम भी वितरित करेंगे और उस क्वेश्चंस के बारे में भी हम आपको बताएंगे। ज़्यादा हम टाइप के क्वेश्चंस प्रोवाइड नहीं कराते हैं, जो आपके indain army exam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पीछे जितने भी प्रीवियस क्वेश्चंस पेपर हुए हैं आप आराम से उठा के देख सकते हो मेरे दोस्त। जितने टाइप के क्वेश्चंस अभी तक जो पूछे जा रहे हैं हम उसी अकॉर्डिंग आपको पढ़ाते हैं, उसी टाइप के दोस्तों क्वेश्चन है वो इंक्लूड करते हैं हम। अगर आपको वैसे लॉन्ग तरीके से अगर पढ़ाएं तो Age Relation के पार्ट पाँच छः आते हैं, लेकिन मेरे दोस्त आपके आर्मी एग्जाम के लिए दो ही टाइप के खूब है मेरे दोस्त, ठीक है। ज़्यादा बातें ना करते हुए दोस्तों हम फाइनली अपने सेशन की तरफ बढ़ते हैं। सभी को जय हिंद, सभी को गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बात करते हैं दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन की, ध्यान से सुनिए दोस्तों। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? फर्स्ट क्वेश्चन कहता है ए तथा बी की वर्तमान आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच है। यदि पांच वर्ष बाद यह अनुपात पांच अनुपात छह हो जाएगा तो ए की वर्तमान आयु क्या है? आपको ए की दोस्तों वर्तमान आयु बताना है। क्वेश्चन वाकई में बहुत ही अच्छा है, अगर आपको आता है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं आता है तो आपका ध्यान है ये बिल्कुल अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पे होना चाहिए। अभी एक मिनट के बाद में इस टाइप के जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं वो आपको सेकंडों के अंदर आने लग जाएंगे। देखिए दोस्तों क्वेश्चंस आपके सामने हैं, आप पहले प्रैक्टिस कीजिए। अगर प्रैक्टिस करोगे तो आर you sure आप क्वेश्चंस को आराम से सोल्व कर दोगे। फिर भी अगर आपको नहीं आता है तो दोस्तों हमने यहाँ पर इसकी ट्रिक लिखी है। ट्रिक है दोस्तों, बाद वाले अनुपात का अंतर बटे वज्र गुणन का अंतर इंटू समय का अंतर। ये मेरे दोस्त इसकी ट्रिक है। इस ट्रिक के अंदर आप इसका मान पुट कर दीजिए क्वेश्चन का, आपका आंसर है ये मेरे दोस्त दस सेकंड में आ जाएगा। आपके एग्जाम के लिए हम आपको बता देते हैं, जो नया कैंडिडेट है जिसने फ़र्स्ट पार्ट नहीं देखा है, वो आपके indain army exam के लिए हमारे अनुभव के अकॉर्डिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी तक मतलब करीबन एक साल या दो साल के बीच इस प्रकार का क्वेश्चन कभी कभार पूछा जाता है मेरे दोस्त। मतलब बारह महीने के अंदर जितने भी indain army के एग्जाम होते हैं तो उनमें गलती से इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। बाकी जो हमने फर्स्ट जो हमारे टाइप के क्वेश्चंस करवाए थे फर्स्ट पार्ट के अंदर आपको जो क्वेश्चंस करवाए थे वो क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आपने वो नहीं देखा है तो आप सबसे पहले उस सेशन को देखिए, उसके बाद आप इसको देखिए तो आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा। अब देखिए दोस्तों, हम इस क्वेश्चन को फाइनल सोल्व करते हैं। क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि बाद वाले अनुपात का अंतर लिखना है, ट्रिक के अंदर ये मान आपको पुट करना है मेरे दोस्त। देखिए दोस्तों, वर्तमान जो इसकी एज है, यहाँ पर मैं वर्तमान लिख रहा हूँ मेरे दोस्त। वर्तमान जो आयु का अनुपात है किसका है मेरे दोस्त, ए और बी का। कितना है मेरे दोस्त आप बताइए। आप कहोगे सर पर्सन के अंदर है, ये दे रखा है चार अनुपात पाँच। फिर प्रश्न कहता है कि पांच वर्ष बाद यह अनुपात पांच अनुपात छह हो जाएगा। कितने वर्ष बाद मेरे दोस्त, आपको यहां पर लिखना है पांच वर्ष बाद। पांच वर्ष बाद है ये मेरे दोस्त, इनका जो आयु का अनुपात है ये कितना हो जाता है, ये सर पांच अनुपात छः हो जाता है। यहाँ पर आपने लिख दिया। अब मेरे दोस्त आपको क्या करना है, इनका आपको वज्र गुणन करना है। वज्र गुणन कीजिए मेरे दोस्त। दोस्त जब आप वज्र गुणन करोगे तो पाँच का पाँच से मल्टीपल करोगे तो कितना आएगा दोस्त, छः और चार का जो मल्टीपल है ये मेरे दोस्त चौबीस आएगा। ठीक है, अब देखिए दोस्तों यहाँ पर ये क्या है मेरे दोस्त, वर्तमान है और ये है पाँच वर्ष का बाद। ठीक है, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर यहाँ पर यह भी रह सकता था कि पाँच वर्ष पहले इनकी आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच था तो पाँच वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात ये था। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, समय का आपको डिफरेंस अंतर लिखना है। हमेशा यहाँ पर जितना भी ये वर्ष आता है, समय आता है, हमेशा उसको प्लस करके लिख देना है, आपका उत्तर आ जाएगा। देखिए बाद वाले अनुपात का अंतर कितना है मेरे दोस्त, बाद वाले अनुपात का अंतर यह है पाँच और छः का अंतर कितना है, आप कहोगे सर एक है। फिर देखिए वज्र गुणन का अंतर कितना है मेरे दोस्त, पच्चीस में से आप चौबीस को घटाओगे कितना बचेगा मेरे दोस्त, एक बचेगा, बचेगा ना। ठीक है, इंटू समय का अंतर, समय का अंतर कितना है मेरे दोस्त, पांच वर्ष का है, तो पांच से आप मल्टीपल कर दीजिए, यानी आपकी जो वैल्यू है ये कितनी आई मेरे दोस्त, पांच आई। ठीक है, अब इसमें आपको पूछा है कि एक ही वर्तमान आयु बतानी है। यहाँ पर देखिए एक ही वर्तमान आयु का अनुपात क्या है मेरे दोस्त, चार है। तो चार और पाँच को आपको बस मल्टीपल करना है। चार और पाँच को आप जब मल्टीपल करोगे तो मेरे दोस्त बीस वर्ष है ये दोस्तों एक ही वर्तमान आयु आ जाएगी। जो दोस्त बीस बता रहा है वाकई में उसको क्वेश्चन समझ में आ गया और उसने पहले भी तैयारी कर रखी है। मैं उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपके समझ में आया होगा। अगर नहीं भी आया है तो नेक्स्ट क्वेश्चन को आप ध्यानपूर्वक देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है सात वर्ष पहले ए तथा बी की वर्तमान आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच था।
सात वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात पाँच अनुपात छः होगा, तो वर्तमान में उनकी आयु का अनुपात क्या है? बिल्कुल वही क्वेश्चन है, सेम ही क्वेश्चन है, बस ट्रिक के अंदर आपको मान रखना है। या तो आप इस ट्रिक का स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसको नोट कर सकते हो। आपको ये ट्रिक आती है तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है मेरे दोस्त, क्योंकि अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो बहुत से लड़के इसमें कन्फ्यूज हो जाते हैं, ठीक है ना। तो आप इस ट्रिक को आराम से भाई याद कर लीजिए, आपको एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। देखिए मेरे दोस्त, सात वर्ष पहले आपको सबसे पहले तो यहाँ पर लिखना है सात वर्ष पहले, ये भाई सात वर्ष पहले आयु का अनुपात ए और बी का कितना है मेरे दोस्त? ए और बी का आप कहोगे सर चार अनुपात पाँच है। मेरे दोस्त सात वर्ष बाद पर्सन कहता है कि सात वर्ष बाद है ये उनकी आयु का अनुपात पाँच अनुपात छः होगा। ये ऊपर वाला सात वर्ष पहले था, ये सात वर्ष पहले बाद है, तो मेरे दोस्त इनका जो समय का अंतर है ये हमेशा जुड़ जाएगा, सात और सात चौदह हो जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है, इसमें बहुत से लड़के कंफ्यूज हो जाते हैं। हमेशा यहाँ पर जो सात वर्ष पहले चाहे बीस वर्ष पहले, कितने भी वर्ष पहले और कितने भी वर्ष बाद दे, उस समय को अगर आपको अंतर को कहे तो उसको हमेशा जोड़ देना और उसको समय से मल्टीपल कर देना, आपका उत्तर आ जाएगा मेरे दोस्त। सात वर्ष बाद उनकी अनुपात है ये मेरे दोस्त पाँच अनुपात छः हो जाता है। बस वही ट्रिक इनको आपको वज्र गुणा दोस्तों करना है। इनको आप वज्र गुणा कीजिए दोस्तों, इसको आप मेरे दोस्त जब आप इनको वज्र गुणा करोगे तो ये कितना होगा, ये मेरे दोस्त पाँच और पाँच को जब मल्टीपल करोगे पच्चीस होगा, और ये कितना होगा मेरे दोस्त, ये चौबीस होगा। हमने इसमें संख्या भी चेंज नहीं की है मेरे दोस्त, वही आपको समझाने की कोशिश की है कि अगर क्वेश्चंस की लैंग्वेज कुछ भी रहे तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अब देखिए वही ट्रिक है, बाद वाले अनुपात का अंतर कितना है मेरे दोस्त, एक है, ठीक है। वज्र गुणन का इतना कितना है मेरे दोस्त, एक है, इंटू समय का अंतर कितना है मेरे दोस्त, समय का अंतर सात और सात कितना है मेरे दोस्त, चौदह। हमेशा यहाँ पर मैं बता रहा हूँ आपको कितना ही समय पहले समय बाद दे, उनको हमेशा जोड़ के लिख देना है, कुछ भी ज़्यादा नहीं सोचना है। अगर ज़्यादा सोचा तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। अब देखिए इसमें आपको क्या पूछा है मेरे दोस्त, इसमें आपको पूछा है कि उनकी वर्तमान आयु का अनुपात क्या है, यानी आपको ए और बी की वर्तमान आयु का अनुपात बताना है। यहाँ पर आपको बस लास्ट के अंदर थोड़ा सा दिमाग लगाना है और कुछ भी नहीं करना है। अब देखिए ए का अनुपात कितना दे रखा है मेरे दोस्त, चार दे रखा है, तो चार और चौदह को आप जब मल्टीपल करोगे तो भाई कितना होगा मेरे दोस्त, छप्पन होगा। कितना होगा मेरे दोस्त, फिफ्टी सिक्स होगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर ये चौदह वैल्यू है, एक बार मैं इसको मिटा देता हूँ, यहाँ पर लिखने के लिए जगह नहीं बची है भाई, ठीक है ना, आप याद रखना।
देखिए दोस्त, ए और बी का ये जो अनुपात है ये कितना है मेरे दोस्त, चार अनुपात पाँच है। और हमारे पास समय के अंतर के बाद में मेरे दोस्त वैल्यू कितनी आई थी, हमारे पास है ये वैल्यू आई थी भाई चौदह आई थी, चौदह आई थी ना मेरे दोस्त। बस इनको मल्टीपल कराना है, इनको आप मल्टीपल कराइए, ये कितना होगा, चौदह चार छप्पन होगा। ये कितना होगा भाई, चौक पाँच कितना होता है मेरे दोस्त, सत्तर होता है। लेकिन मेरे दोस्त पर्सन क्या कहता है कि उनकी वर्तमान आयु का अनुपात आपको बताना है, तो वर्तमान आयु का अनुपात बताना है, लेकिन यहाँ पर आपको सात वर्ष ये पहले की जो हमने अनुपात लिखा है ये सात वर्ष पहले का है, तो दोस्त हम वर्तमान में लेकर आएंगे तो इनकी जो उम्र आई है इनमें आपको दोस्तों सात है ये प्लस करना होगा, बस आपको ये ध्यान रखना है। तो आप छप्पन के अंदर जब सात काउंट करोगे तो मेरे दोस्त सिक्सटी थ्री होगा भाई, ठीक है ना, सिक्सटी थ्री होगा। और दोस्तों जब आप सत्तर के अंदर सात काउंट करोगे तो ये होगा सतहत्तर। अब आपको प्रश्न के अंदर कहा है कि वर्तमान में उनकी आयु का अनुपात क्या है, तो आप इसको दोस्तों काट सकते हो। ये दोस्तों किससे कटेगा, ये सात से कटेगा मेरे दोस्त नौ बार, और ये सात से कटेगा दोस्तों ग्यारह बार। तो मेरे दोस्त इसका जो वर्तमान आयु का अनुपात है ये नौ अनुपात ग्यारह होगा। थोड़ा बहुत ये क्वेश्चन डिफिकल्ट है क्योंकि लास्ट के अंदर आपको कंफ्यूज किया है कि उनकी वर्तमान आयु का अनुपात क्या है, क्योंकि मेरे दोस्त सात वर्ष पहले की हमने आयु निकाली वो कितनी थी, ये थी दोस्तों छप्पन और सत्तर, लेकिन वर्तमान पूछा है तो इसके अंदर आपको सात प्लस करना होगा। तो दोस्तों जो अनुपात है ये नौ अनुपात ग्यारह आएगा। बात करते हैं मेरे दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहता है छः वर्ष पूर्व सुशील और स्नेह की आयु का अनुपात तीन अनुपात एक था। छः वर्ष बाद सुशील और स्नेह की आयु का अनुपात पाँच अनुपात तीन हो जाता है, तो सुशील की वर्तमान आयु क्या है ये आपको बताना है। ये मेरे दोस्त आपके होमवर्क के लिए है। क्वेश्चन वाकई में बहुत ही अच्छा है, इसको आप मिलाना। इसका अगर आप राइट आंसर बता दे हो, ये मेरे दोस्त एच डब्ल्यू के लिए है भाई, ध्यान रखना, ठीक है ना। पूरा सेशन देखने के बाद आपको कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करके बताना है इसमें कितना आप मतलब अगर राइट आंसर बताते हो तो नेक्स्ट सेशन के अंदर आपका नाम भी लिया जाएगा, ठीक है ना। इसमें आपको ये ध्यान रखना मेरे दोस्त, सुशील की वर्तमान आयु बतानी है। यहाँ पर छः वर्ष पूर्व है ये सुशील की आयु, तो आपको वर्तमान जब आप निकालोगे तो जो भी आपके एज आती है उसमें आपको प्लस छः करना होगा, ये आप ध्यान रखना, ठीक है। बात करते हैं मेरे दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन ये दोस्तों हमने आपको एच डब्ल्यू के लिए दिया था, जो हमारी पहले वाली क्लास हुई थी उसमें हमने आपको एच डब्ल्यू होमवर्क के लिए क्वेश्चन दिया था। सबसे पहले जिन्होंने इस क्वेश्चन का राइट आंसर दिया था उनके हम नाम आपको स्क्रीन पे दिखाते हैं।
टेक्निकल टीम, इनको आप नाम स्क्रीन पे दिखाइए। आपको नाम दिखाई दे रहे हैं क्या मेरे दोस्त? नाम दिखाई भाई इनको, अपने आप नाम देख सकते हो, हम आपके नाम भी बोल देते हैं। सबसे पहले सुनील राठौड़, कुलदीप दीक्षित, नवीन कुमार, दीपक चतुर्वेदी, दिमांशु हुड्डा, विक्रम, अनिल साहू, जितेंद्र कुमार, चानू कुमार, नसी, नसीम अख्तर, ये नाम थे। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी ने राइट और सटीक आंसर दिया। क्वेश्चन आपने अंत तक सेशन को देखा और इस क्वेश्चन का भी मैं उम्मीद करता हूँ पिछले वाले का आप राइट और सटीक आंसर देंगे। और भी हमारे अन्य दोस्तों ने भी दिन भर में राइट आंसर दिए थे, लेकिन जो सबसे पहले टॉप टेन जो बताते हैं हम उनका नाम वितरित करते हैं। देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन को आपने, आप बहुत से लड़के अभी भी बता रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। अब देखिए जिसको ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया था ना, वो देखिए भाई। देखिए दोस्तों, अनु व प्रिया की वर्तमान आयु का अनुपात, ये टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त। अनु व प्रिया की वर्तमान आयु, सॉरी, अनु व प्रिया की आयु का अनुपात कितना है मेरे दोस्त? पाँच और कितना है, यहाँ पर मैं ए लिखता हूँ, यहाँ पर मैं पी लिखता हूँ भाई, ठीक है। पाँच और तीन है, ठीक है। यदि दोनों की वर्तमान आयु का योग, मतलब इनकी दोनों की आयु का जो योग है मेरे दोस्त, ये कितना दे रखा है, ये चालीस वर्ष है। तो जाहिर सी बात है इनका योग कीजिए भाई, आठ अक्ष बराबर आपको चालीस दे रखा है, तो मेरे दोस्त अक्ष बराबर कितना होगा, आप कहोगे सर आठ का भाग लगा दीजिए और पाँच है, ये हमारी अक्ष की वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पर इसने पूछा है कि प्रिया की वर्तमान आयु क्या है, तो मेरे दोस्त यहाँ पर आपको अक्ष की वैल्यू पुट कर दीजिए, तीन और पाँच का मल्टीपल करोगे तो मेरे दोस्त पंद्रह वर्ष है, ये वर्तमान दोस्तों प्रिया की एज है। अगर आपको अनु का पूछता तो आप यहाँ पर पाँच लिख दीजिए और पाँच और पाँच को मल्टीपल करोगे तो पच्चीस वर्ष आ जाएगी भाई, ठीक है। तो दोस्तों आज के हम सेशन में आपको इतने ही क्वेश्चंस करवाएंगे। मान के चलिए दोस्तों पीछे के आप पेपर उठा के सक, देख सकते हो, हमने आपको ये दो टाइप के जो क्वेश्चंस करवाए हैं ना दो सेशन के अंदर दोस्तों, डेफिनेटली यही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछा जाता है, बाकी ज़्यादा मैटर आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाता है। फालतू का आपको मैटर नहीं पढ़ना है, अगर ज़्यादा और कुछ पढ़ लिया तो वो आपके एग्जाम के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा भाई, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों क्लास आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्यार से दिल से आप लाइक कीजिए सेशन को। और बहुत से लड़कों के कमेंट फ़ोन भी आते हैं कि सर आप राम सिंह के एसके के मॉडल टेस्ट पेपर में जितनी मेहनत रखी है उतनी आप हमें सोल्व करवाइए लॉकडाउन के चलते, ताकि हमारी और तैयारी मजबूत हो जाए। तो देख लेंगे भाई, अगर आपको वो मैथ चाहिए तो वो भी करवा देंगे भाई, ठीक है। तो मिलते हैं आप सभी को वापस शाम को नौ बजे। बाकी इसी जोश और जुनून के साथ आप तैयारी कीजिए, आपका सपना डेफिनेटली पूरा होगा। जय हिंद, वंदे मातरम, खुश रहिए, मस्त रहिए।